उदैपूर में चाकूबाजी करने वाले चात्र के घर पर सरकार ने बुल्डोजर चलवा दिया है दरसल जो पूरा मामला था और उसके बाद जो हिंसा उदैपूर के अंदर भड़की और कई वहानों को आख्या वाले किया उसके बाद नेट बंदी और धारा 163 लगाने की भी नौबत जो है उदैपूर के अंदर आई उसके बाद जो है लगातार इस चीज की मांग की जा रही थी कि जेस सात्र ने चाकू बाजी किये उसके घर पर बुल्डोजर चलना चाहिए और 24 गंटे से पहले सरकार ने बुल्डोजर वाला एक्सन जो है वो काम में लिया और जो चात्र था दरसल पूरी कहानी जो है इसके पीछे की वो हम आपको बता चुके हैं लेकिन जो बुल्डो जो जमीन है उस पर आवेद रूप से बना हुआ है इसको लेकर बुल्डोजर वाला एक्सन जो है वो उस मामले को लेकर किया जा रहा है इस पूरे मामले को लेकर जो है सचीन पाइलट का भी बड़ा बयान सामने आए जब भी देश-प्रदेश में कैसे घटना होती है चिं पाइलिटने का है कि हिनसा फेलांने वालों को गीछ तरीकी जगा नहीं होने की है और गिस को गया कि आए इस तरीके से तरीके की घटना वो एक चाकुबाजी की घटना के बाद इतना बड़ा रूप जो लेती है युफर कोन है जो इस तरीके के इंसगतिविदियों को करने के लिए जो है लोगों को फॉर्ज करते है और कौन है जो इनको ताकत देने का काम करते हैं प्रसासन ने अपनी और से जो है पूरी तरीके से अब कह सकते हैं कि उद्यपूर के अंदर इस्ति जो है पूरी तरीके से नियंतन में हैं हालात पर प्रसासन ने पूरी तरह से काबू पा लिया है आलंकि जो इंटर्नेट है वो 24 गंटे के लिए जो है उदापूर के अंदर बंद रहेगा लेकिन जो चातर है उस चातर के घर पर जो किराय पर वो रहता था उस घर पर जो है जो सरकार है उसने बुल्डुजर एक्षन किया है महिंदर्बास्णोटा लुकमत हिंदी जापउर झाल झाल